भारत माता की मैं एक नारा बोलूँगा आप लोगों को मेरे साथ दोराना है मैं कहूंगा विवीजिता में एक ता आप कहेंगे भारत की विशेस्ता विवीजिता में एक ता हारत माता की मन पर भिराज मां केंद्र में मंत्री परिशत की मेरे साथी दाफ्तर हर्शवर्वन जी प्रकाश जावडेकर जी हर्देश पुरी जी संसर्वे मेरे साथी स्रिमान गौतम गंबीर जी मंत्री परिशर के मेरे साथी देश के ग्रहराज मंत्री स्रिमान निश्यानन राई जी मंत्र भिराज मां हम सब के वरिश लेता स्रिमान गिजे कुमार मरहोत राजी सभी वरिश ते साथी और विशाल संध्या में पदारे हुए दिल्ली के मेरे प्यारे भाई और बहनों आप सब को प्रणाम ये रा मेरा मैदान अनेट एट यहासिट आउसरों का साथी रहा इसी मैदान पर आज़ आप इतनी बड़ी भारी संध्या में बिल्ली के कौने कौने से हम सभी को आशिरवात देने के लिए आए हैं इसके लिए आप सब्ता बहुत बहुत धन्यवाद भाई और भेनों जीवन थे जब अनिशित्ता निकल जाती है एक बड़ी चिंता हट जाती है तो उसका प्रभाव क्या होता है ये मैं आज आप सभी के चेहरे पर देख रहा हूँ आप के उस्था में देख रहा हूँ आपकी जर्म जोशी को अनुभाव कर रहा हूँ मुझे संतोज है कि दिल्ली के 40 लाग से जादा लोगों के जीवन में नया सवेरा लाने का एक उत्तम अउसर मुझे और भार्टिये जनता पार्टी को मिला है प्रधान मंत्री उदाय योजना के माध्यम से आपको आपके अपने घर अपनी जमीन अपने जीवन की सबसे बड़ी पूजी उस पर संपुर्ण अधिकार मिला संपुर्ण अधिकार और इसके लिए आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई जिन लोगों ने दिल्ली के लोगों के इस अधिकार से दूर रखा था जिनोंने तरह तरह के रोड़े अठकाए वो आज देख सकते हैं कि अपने घर पर अधिकार मिलने की खुथी क्या होती है वो आज राम लिला मादान में दिखाई दे रहे साथियों आजादी के इतने दसकों बाद तक दिल्ली की एक बड़ी आबादी को अपने घरों को लेकर दर, चिंता, अनिस्विक्ता, छलकपट और जूठे चुनावी बायदों से गुजरना पड़ा है गैर कानोरी, इल्लीगाल, अनाथराइज, जेजे क्लस्टर, सिलींग, बुल्डोजर और एक कटाउप बेट, इनी शब्दों के इर्दगीर, बिल्ली की एक बड़ी आबादी का जीवन, सिमट गया था चुनावाते थे, तो तारीखें आगे बड़ाई आती थी बुल्डोजर का पहिया कुछ समय तक रुख जाता था, लेकिन समस्या वहीं की वहीं रहती थी आपको इस चिंता से मुक्ट करने की, इस समस्या के स्थाई समाधान करने की इमानदारी, नियाद, इन लोगों ने कभी नहीं दिखाई हालत तो ये थे, कि लोग कॉलोनियों से जुड़ी, छोटी छोटी जानकारिया जुटाने के लिए बाउंडरी तै करने के लिए दो जार इकीस लग जाएगा, दो जार इकीस का समय बढ़ा दो ये मांग कर रहे थे, जब गरीब के लिए काम करना होता है, मद्यमवर्द के लिए काम करना होता है, तो इनके काम की रफ्तार क्या होती है, ये इनकी इन बातों से पता चलता है, जब बेशरम हो करके कहते हैं, कि दो जार इकीस तक पुछ नहीं कर पाएंगे, इन लोगों की इस रफ्तार को देखते हुए ही, हमने कहां, ऐसा नहीं चलेगा, न मैं चलने दूँगा, और इसलिए, हमने इस साल मार्च में ये काम खुद अपने हाथ में लिया, आरी सक्तुबर में, नमेंबर, डिसेंबर में फ्रक्तिया है पुरी की, और अभी अभी जो लोगसभा का सत्र हुआ, लोगसभा और राजजभा, दोनों सदरों में, दिल्ली की कॉलोनियों से जुड़ा, बिल पास कराया जा चुका है, साथियों, इतने कम समय में, टेक्नोलोजी की मदद से, बिल्ली की सक्तरा सो से जादा कॉलोनियों की, बाउंडरी को चिनित करने का काम, पूरा किया जा चुका है, इतना ही नहीं, बारा सो से जादा कॉलोनियों के लक्से भी, पॉर्टल पर डाले जा चुके हैं, कॉलोनियों के नियमिती करन का ये फैसला, गर और जमिन के अधिकार से जुड़ा तो है ही, ये दिल्ली के बिजनेस, यहां के कारुक्तपार को भी गती देने वाला, साथियों, समस्याओं को लटका कर रखना, ये हमारी प्रवरत्ति नहीं है, ये हमारे समस्कार नहीं है, और नहीं राजनीती का हमारा ये रास्ता है, आप सोचिए, जिन लोगों पर, आप लोगों ने, अपने गरों को नियमित कराने के लिए बरोसा किया था, वो खुद क्या कर रहे थे, ये दिल्ली वाचियों ने जानना बहुत जरूरी है, जब आपने अपने लिए कुछ मांग रहे थे, और जिन से मांग रहे थे, वो क्या कर रहे थे, ये भी आपको जानना चाहिए, इन लोगों ने बिल्ली के सबसे आलिशान और सबसे महंगे इलाकों में, दो हजार से ज़्यादा बंगले अवेद तरीके से अपने कारोबारियों को दे रखे थे, इन बंगलों के बदले, किसको क्या मिला, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, उस कहानी में मैं जाना नहीं चाहता। पहले जो सरकार चला रहे थे, उन सरकार वालों ने, इन बंगलों में रहने वालों को तो पूरी छूड़ दी, लेकिन, आपके घरों को नियमित करने के लिए, कुछ किया भी नहीं, और जो मैं कर रहा था, तो रोड़े अटकाने का कोई मोका भी नहीं छोड़ा। लेकिन, इन्हें पता नहीं था, उन्हें मालूम नहीं था, ये मोधी है। उतने एक तरफ इन वियाईपी लोगों से, दिल्ली के दोहजार से जादा सरकारी मंगले सो खाली कराए ही, साथ साथ दिल्ली के चालीस लाग से जादा गरीबों मद्दमबर के लोगों को उनके घर का हक भी दे दिया है। उनके वियाईपी उनको मुबाराख, मेरे वियाईपी तो आप ही लोड है। देश का सामान में मान भी है, साथियों दिल्ली के लोगों का जीवन आसान बने, इज अफ लिविंग बड़े, दिल्ली में कनेक्टिविटी बहतर हो, ये केंदर सरकार की प्रात्विक्ता रही है। तमाम राजरिती अरोधों के बीच, बीते पांच वर्सों में, हमने दिल्ली मेट्रो का अभुद्पुर्वविस्तार किया है। साथ्यों दो हजार चवदा के पहले, दिल्ली मेट्रो के नेट्वर्क में, आउस्टन करीब, चवदा किलोमिटर प्रतिवर्स का विस्तार हो रहा था। और तब, दिल्ली में उनकी सरकार थी, और भारत सरकार में भी वही लोग थे, फिर भी ये हाल था। हमारी सरकार आने के बाद, राचे सरकार का रवया कैसा है वो बताने की जरुवत नहीं है। सारे विरोध अवरोध रुकामटे सब उसके बावजुद भी हमारी सरकार ने पांच साल में सिती पादा की है कि जहां 14 किलोमेटर का काम होता था अब करीब करीब 25 किलोमेटर प्रतिवर्ष हो गया है यानि दिल्ली में अब सावाना करीब 25 किलोमेटर नया मेट्रो रूट बन रहा है पिछले पांच साल में दिल्ली में 116 किलोमेटर नई लाइने शुरू है इसके अलावा अभी करीब 27 किलोमेटर नए रूट पर काम हो रहा है बिल्ली में अब सावाना के फेट फोर को लेकर अगर यहां की सरकार यहां की राज्य सरकार राजनीती पर उतारू नहोती राजनीती के अडंगे ना डाले होते बेवज़े मुसीबते पैदा नकी होती तो इसका काम काफी पहले शुरू हो गया है इसलिए मैं कहता हूँ कि आपके नाम पर राजनीती करने वाले आपकी तकलिफों को कभी न समझे हैं न समझने का उनका इरादा है बर्सों से ये लोग बसों को लेकर जो बहाने बता रहे हैं जो हालत दिल्ली की बसों की इन लोगों ने कर दी है वो दिल्ली के लोग बली भाती रोज मर्रा की जिन्दगी में अनुभाव कर रहे हैं बाई और भानों अपने दबतर आने जाने में अपने घर आने जाने में दिल्ली के लोगों को कम से कम परेशानी हो इसका हमने निरंतर प्रयास किया है दिल्ली के भीटर, सबकों पर ध्यान देने के साथ ही दिल्ली के चारों और परिफरल एस्प्रिस बे का निर्मान किया गया है ये एस्प्रिस बे भी बरसों से अटका, लटका, भटका पढाता इसे पूरा करने का काम भी हमारी सरकार ने किया अब इसके बन जाने से रोजाना 30-40 हजार ट्रक अब वो दिल्ली के भितर नहीं आते हैं वो बहार ही बहार निकल जाते हैं इसे दिल्ली के ट्राफिक पर भी बोज कुछ कम हुआ है और प्रदूशन की समस्या पर भी अंतर लाने में उतने मदद की साथ क्यों शहर में प्रदूशन कम हो इसके लिए भी हमने निरंतर प्रयास किया बिटे पांच वर्षों में दिल्ली में सेंकडो नए CNG स्टेशन लगाए गए हैं यहां जो उद्योग धंदे चल रहे हैं उनमें से आधों को PNG आधारित बनाया जा चुका है इसके हलावा हजारों इंड पठों को नई तक्निक से जोड़ा गया है अगर पराली जलाने की बात है तो आज पास के राज्यों को भी हमने मदद की है तत्परता से हुनका साथ दिया है और कम जरने का प्रयास किया है लेकिन साथ जो आज बिल्ली में जो राज्य सरकार है वो यहां की सबसे बड़ी समच्या से आँख मुंद कर बैठी है यह समच्या है पीने के पानी की इन लोगों की माने तो पूरी दिल्ली में हर जगर बिशलिर कहीं पानी जासे मिलता है साथ मिलता है हर घर में सिलकुए साथ पानी आता है मैं जर्ण आप से पूठना चाहता हूँ यह दिल्ली सरकार के बादे से आप सहमेद हो अनकी बातों से सहमेद हो क्या सच मुझ में आपको साप, सुत्रा, सुद्ध, पानी मिलता है आपको पानी देख कर गे चिंता होती है और नहीं होती है बिमारी का डर लगता है और नहीं लगता है यहाँ आपको भी जूट कह रहे हैं आपको भी जूटा बता रहे हैं आप बताईए दिल्ली बाती क्या आप जूटे हैं? क्या आप बेइमान हैं? कैसे आरोब देश के नागरीकों पर लगा रहे हैं? दिल्ली के लोगों से जो कुछ भी बोला गया है उसकी सच्चाई दिल्ली के लोग हर रोज देख रहे हैं? साथ यो, सच्चा ये है कि आज दिल्ली में देश भर में सबसे अधीक वाटर प्यूरी फायर यानि की पानी को सुद्ध करने वाली मशीने रोजाना बिक्ती हैं लोग ये खर्चा क्यों करने पड़ रहे हैं? जो वाटर प्यूर फायर नहीं लगा सकता वो 40-50 रुप्य की बोटल खरिटता है या फिर उसे मजबूरी में प्रदूसित पानी से काम चलाना पड़ता है अधिकांज जगरों पर नल से या तो पानी आता ही नहीं है और जो पानी आता भी है उस पर लोगों को विश्वास नहीं है और ये लोग कहते हैं दिल ने में पानी की गंदगी कोई दिक्कत ही नहीं है भाई और बैनों ये लोग किस तरह अपने स्वार के लिए अपनी राजनीती के लिए किस हट तक जा रहे हैं ये आपने पिछले हपते भी देखा है जो बयान दिये गए जिस तरह लोगों को भड़काया गया उप्षाने वाली बाते कही गई जूठे वीडियो उच्टस्तर पर बैटे विए लोगों ने सोचल मिडिया में डाल करके प्रम खलाने का आग खलाने का गुनाहित क्रश्ट किया है भई साथियों अभी हाल में जो संसत का सत्र समात हुआ उसमें दिल्ली की कॉलियों से जुड़े बिल को तो हमने प्रारित किया आपको धिकार देने का निर्णक किया उसके साथ साथ दूसरा महत्वपूर्ण बिल पास हुआ सिटिजन्सिप एमेंड्मेंट बिल पारत की संसत ने लोग सभा और राग सभा ने आपके उजवल भविष्ट के लिए दलीद, पीडीद, सोसितों के भविष्ट के लिए लोग सभा राज सभा ने सभी साउसरा ने इस बिल को पास करने में मदद की है आप खड़े होकर देश की साउसरा का सम्मान कीजिए देश की पार्लामेंट का सम्मान कीजिए देश की लोग सभा का सम्मान कीजिए देश की राज सभा का सम्मान कीजिए देश की जन्ताने चुने हुए हमारे संसदों का सम्मान कीजिए पूरी ताकत से सम्मान कीजिए दोग्तों साथियों मैं भी आपके साथ जुड़ करके देश के दोनों सरवोच्च सदन लोग संसर के मंदीर वहाँ बैटे हुए जन प्रतिरी दी मैं आपके साथ मैं भी उनको प्रणाम करता हूँ उनका अभिनन्दन करता हूँ उनका धन्द्वाद करता हूँ लेकिन भाईयों इस बिल के पास होने के बाद कुछ राजनितिक दल तरह तरह की अप्पाएं फ्यालाने में लगे हैं वे लोग ब्रमित कर रहे हैं भावनाओं को भड़का रहे हैं मैं उनसे जानना चाहता हूँ क्या जब हमने दिल्ली की सेंकडो इस बात को समझे भावयों बेनो मैं जरा ये ब्रम्ठा लाने वाले जूट बोलने वाले लोगों से जरा पूछना चाहता हूँ क्या जब हमने दिल्ली की सेंकडो को बैद करने का काम किया तो क्या किसी से पूछा था कि आपका धर्म क्या है आपकी आस्था क्या है आप किस पार्टी को वोड़ देते है क्या हमने आप से कोई सबूत मांगे थे सथर का सबूत लाओ पचप्तर का सबूत लाओ अस्थी का सबूत लाओ मांगे था केंद्र सरकार के इस फैसले का लाब हिंदूओं को भी मिला मुसल्मानों को भी मिला सीख भाई बहनों को मिला हिसाई भाई बहनों को मिला जो भी यहां बसते हैं उन सब को मिला हमने ऐसा को किया क्योंकि हम देश से लगाव के कारण जीते हैं हम सब का साथ, सब का विकार, सब का विश्वास के मंत्र को समर्पीत है हाई यो बहनो अगर थोड़ा सा भी भगवान ने दी हो तो जरा उप्योग करो एकी सत्र में दो बिल पारिद हुए है एक बिल में मैं दिल्ले के चालीस लाग लोगों को अधिकार दे रहा हूँ और ये जूट फ़ला रहा है कि मैं अधिकार फिणने वाले कानून बना रहा हूँ ये जूट चलने वाला नहीं है बेश्विकार करने वाला नहीं है भाई यो बेनो मैं ये जूट बोलने वाले हैं मैं उनको चुनोती देता हूँ जाए मेरे हर काम की पड़तान कीजिए कहीं पर दूर दूर तक भेज़बाव की बुवाती है तो देश के सामने लाकर करके रख दीजिए हमने मैं ये कैस करके आज बताना चाहता हूं दोस्तों बताओ ना पुरा देश कुझे कई दिनों से कह रहा था कुछ बताईए आज देश को भी मैं बता देता हूं एक के जोजना को देखिए जब हमने उजवला योजना के तहट आठ करोड से जादा परिवारों को मुप्त गैस कनेक्षन दिया क्या हमने किसी का धर्म पूछा था क्या हमने उसको सत्तर बहत्तर पचत्तर के प्रमाण मांगे थे उनकी जाती पुछी थी मैं जानतना चाहता हूं कांग्रेस अउसके साथियों से उसकी तरह देश को बांटने की राज़िती करने वाले उनके साथी दलों से कि आग क्यों देश की जंता से जुड बोल रहे हो क्यों उन्हें बढ़का रहे हो बाई और बहनों हमने दिया इतना ही नहीं आगे भी हमारा संकल्प है कि हर गरीब परिवार को उजवला का योजना का लाब पहुँचाएंगे कोई बाकी नहीं रहेगा बाई और भेनों पिछले पांच साल में हमारी सरकार ने डेड करोड से जादा गरीबों का घर बना दिये हमने किसी से नहीं पुछा कि आपका धर्म क्या है ना जाती पुछी ना धर्म पुछा हमने सरफ गरीब की गरीबी को देखा फिर क्यों पूछ लोग जूट पर जूट बोले जा रहे है देश को गुमराह कर रहे है और आज जो ये लोग कागज कागज सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट इसके नाम पर मुस्लिमों को प्रमिस कर रहे है उन्हें ये आज रखना चाहिए कि हमने गरीबों की भलाई के लिए इन योजनाओं के लाभार्थी चुनते सबाए कागजों की बंदी से नहीं लगाई वरना पहले तो ये होता था कि सरकार की योजना शुरू होने पर लाभार्थियों को तमाम तरगी तिकने में लगानी पड़ती थी यहां वहां शक्कर काटने पड़ते से हमने ये संपन्द करा दिया हमने तै किया और योजना का लाभ हर गरीब को मिलेगा जाती धर्ब कुछ नहीं देखा जाएगा उजवला के लिए आवास योजना के लिए मुक्त बिजली कनेक्शन के लिए सरकार स्वयाम सामने से लोगों के जोपड़ी तक पहुंचने का पूरा प्रयास किया गया ना हमने कभी किसी का धर्म पूछा ना जानने की कोशिच की ना हमने कभी ये पूछा का मंदिर जाते हैं कि मजजीच जाते हैं कि गुर्दवारा जाते हैं कि तर्ट जाते हैं हमने कभी नहीं पूछा पिर क्यों पिर क्यों इस तरह का जूठा आरोप हम पर लगाया जा रहा है साथ यो दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एक्ष्वर्ण स्कीम आज भारत में चल रही है इस योजना ने देश के पचास करोड से जादा गरीबों को पांच लाख रुपिये तक के मुप्ति लाज की सुवीदा सुनिशिट की है राजनीती स्वार्थ के कारण यहां की सरकार ने आईशुमान भारत योजना दिल्ली में लागू नहीं की लेकिन जिन राज्यों में यह योजना लागू हुई है वहां लगबद सत्तर लाख मरीजों का जो पैंसों के अभाव में इलाज नहीं करवा रहे थे पीडा जेल रहे थे मुसीबतों से गुजारा कर रहे थे आज इस योजना के काराण इन सत्तर लाख लोगों का इतने कम समय में इलाज मुप्त में हो गया इल्ला भार्थियों में सभी संप्रजाय के लोग है सभी जासी के लोग है सभी पुझा पत्रती के लोग है इस योजना में तो किसी दर नहीं पुछा जा रहा कि पहले आप अपना धर्मा बताईए फिर आपका इलाज सुरू किया जाएगा फिर ऐसे जूठे आरोफ क्यों इस तरह के आरोफों के बहाने बारत को दुनिया भर में बतनाम करने की साधिस क्यों हो रही है साध्यों इन लोगों ने दिल्ली ही नहीं बलकि देश के कई शहरों को अराजक्ता और डर के महोल में धकिलने की नापाँ कोशिस की है जिस तरह बच्चों की स्कूलों पर हमले हुए यास्तरी बसों पर तेनों पर हमले किये गए हैं लोगों की गाड़ियों को मोटर साइकलों को साइकल को छटी-छटी दुकानों को जलाया गया है बारत के इमान्दार्ट टेक्सपेयर का पैसा। उसे बड़ी सरकारी संपती उसे आग में खाक कर दिया गया है उसे जुक्साल पहुचाए गया है इनकी राजनीती कैसी है इनके इरादे कैसे है यह बेश बली बाती समझ चुका है मैं ऐसे लोगों को कहना चाहता हूं मैं जानता हूं पहली बार मैं जीत करके आया देश की जन्ता ने मुझे जीता करके बिठाया तो जो लोग नहीं चाहते थे उनको समझ नहीं आया कि कैसे हो गया दुबारा न जीत पाओं देश की जन्ता सबर्थन न करे इसके लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जिसके पाँच जो साजनता उप्योग किया जूट जितने फैलाने दे फैलाए लेकिन देश की जन्ता ने पहले से जादा आशिरवाद दे दिये ये सदमाई अभी भी जहन नहीं कर पा रहे हैं ये पहले तो आ गया ये दुबारा कैसे आ गया और जिस दिन नतीजा आए हैं उसी दिन से ये देश में तुफान खड़े दे करने की फिराक में है ये इनके इरादे हैं और कोशी से पहले भी की लेकिन लोग साथ नहीं दे रहे हैं उनका यही हाल होने वाला है और मैं इन लोगों को कहना चाहता अगर मोदी को देश की जंता ने बिठाया ये आपको अगर पसंद नहीं है मैं समझ सकता हूँ तो आप मोदी को गाली दो भाई मोदी को नफरत करो मोदी का जितना विरोज करना है जरूर करो आपको मोदी से नफरत है गुशा जितना निकालना है निकालो अरे मोदी का पुटला लगा करके आते जाते जुतने जुते मारने हैं मारो मोदी का पुटला जलाना है जलाओ लेकिन देश की संपति मत जलाओ गरीब का ओटो रिख्षा मत जलाओ गरीब की जोपडि मत जलाओ आपका जितना गुस्ता है वो मोधी पर निकालो गरीब आटो वालो गरीब बस वालो मार कर पीट कर आपको क्या मिलेगा और भाईयों बैनों जिन पुलीस वालों पर ये लोग पत्थर बर्चा रहे हैं उन्हें ज़जबी कर रहे हैं है मैं जड़ा इंस तुफ़ानियों से पूछना चाहता हूं इनके अंदोलनों का निस्फ़ रहे परदे के पीछे मून छीपा कर खेल खेल रहे लोगों से पूछना चाहता हूं कि पूलीस के जमानों को अपनी duty करते समाएं जो हिंसा का सिकार होना पड़ रहा है उनको माना जा रहा है क्या मिलेगा आपको और इन समारती तत्व समझ ले जब पहले भी आपकी सरकारती ये पुलीस वाले भी आप पुलीस वाले किसी के दुश्मन नहीं होते हैं इस देश को पता नहीं है आजादी के बाद 33,000 ये आंकड़ा बताईए लोगों को आजादी के बाद 33,000 हमारे पुलीस भाईयों ने शांती और सुरच्छा के लिए सहादत दी है 33,000 आंकड़ा कम नहीं होता है 33,000 आंकड़ा कम नहीं होता है 33,000 आंकड़ा कम नहीं होता है 33,000 आंकड़ा के शहीद हुए है 33,000 आंकड़ा बारिस देखता है वह आपसी मदद के लिए आके खड़ा हो जाता है अभी यहां दिलनी में ही अभी यहां दिलनी में ही पिछले दिनों जिस मारकेट में आग लगी मंडी में इतने लोगों की जान गई उस समय पुलीस किसी का धर्म पुछने नहीं गई थी आपके अंदर जा करके जितना जिन्दा लोगों को निकाल सके निकालने का काम किया था आप पुलीस पे हमला कर रहे हो और देश के नेता सोज साल से पुरानी पार्टी के नेता उनको हिंदिस्तान क्या है उपदेश दे रहे हैं लेकिन شांती के लिए दो शब्द बोलने को तयार नहीं है हिंसा छोड़ने के लिए एक शब्द बोलने के लिए तयार नहीं है इसका मतलब हिन्सा को आपकी मुक्सामती है पुलीस ओपर हो रहे हमले निर्दोस ओपर हो रहे हमले उसको आपकी मौन सहमती है ये बेज देख रहा है भाईयो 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 आप पुझे कलनब कलपना कीजिए पुलीस का सम्मान होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए पुलीस का आंदर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए अगर पुलीस को हम परेशान करेंगे तो हमारी परेशानी बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी 33,000 पुलीस शहीद हुए है मैं आप सबसे कह रहा हूँ आईए उन 33 सदार शहीद पुलीसों को याद करते हुए मेरे साथ नारा बोलिए शहीदो शहीदो अमर रहो शहीदो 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 इन सभी शहीद पुलीस आत्माओं को मैं प्रणाम करता हूँ और मैं अनदिकृत कॉलोनी के लोगों से आगरे करूंगा 1700 से ज़्यादा कॉलोनी है यहां हमारी सरकार मनने के बाद शहीदों के सद्धांजली देने वाला एक बव्यस्मारक बनाया है इन 1700 कॉलोनी के लोग जरूर एक बार वहां जाकर के फुल चड़ा करके आ जाए करेंगे आप लोग सहीदों का सम्मान करेंगे पुलिस का सम्मान करेंगे पुलिस से भाई चला बढ़ाएंगे जाजों जूट बेचने वाले अप्पाप फ़लाने वाले इन लोगों को पहचानने की जरूरत है ये दो तरह के लोग है ये वो लोग जिनकी राजनिती दसकों तर्ट वोट बेंक पर ही टी की रही है बाई फेलाकर ठैक्यो ठैक्यो भया पीछे वालों को दिखता नहीं है ठैक्यो आपका प्यार सराखों पर मैं कहीं पर भी हूँ दूर वालों की भी तकलिफ सबचता हूँ दूसरे वो लोग जिनको इस राजनिती का लाम मिला है ये लोग सोचते से कि खुदी सरकार है उनको लगता था कि देश उनके इशारे पर चलता है ये सोचते थे कि वो जो इतिहाद बताएंगे वही सच मान लिया जाएगा वो जो प्रविश बताएंगे उसको ही भारत का भाग्य मान लिया जाएगा बोर्ट बैंक की राजनीती करने वाले और खुद को बारत का भाग्य विधाता मानने वाले आज जब देश की जनता द्वारा नकार दिये गए हैं तो इन्होंने अपना पुराना हथिया निकाल लिया है बाटो बेद करो बेदबाव करो और राजनीती का उल्लूती दाकरे की कोशिश करो साथियों सिटिजन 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 सिप एमेंडमेंट कानून ये भारत के किसी नागरिक के लिए चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान ये कानून उसके लिए है ही नहीं ये पार्लामेंट में बोला गया है और पार्लामेंट में गलत बयान बाजी अलाओ नहीं होती है ये कानून इस देश के अंदर जो 130 करोड लोग रह रहे हैं उनका इस कानून से कोई वास्ता नहीं है दूसरी बात एन आर्सी इसका भी ऐसा जूट चलाया जा रहा है ये कॉंगरेस में जमाने में बनाता तब सोयत है क्या हमने तो मनाया नहीं पार्लामेंट में आया नहीं ना कैबिनेट में आया है ना उसके कोई नियम काईदे बने है हवा खड़ा किया जा रहा है और मैंने पहरे ही बताया इसी सत्र में आप लोगों को जमीन और घर का अधिकार दे रहे हैं ना कोई धर में जाती पूछते हैं तो क्या दूसरा कानून आपको निकान देने के लिए करेंगे क्या बच्चे जैसी बाते करते हो कॉंग्रेस और उसके जैसे दलो ने चिल्ला दिया कि वो देखो क्या चल रहा है आप मैं बताता हूँ ये कॉंग्रेस वालों ने उसके साथ जो ने चिक चिक करके बोला वो देखो कववा कान काट कर उड़ गया कववा कान करकर उड़ गया और कुछ लोग कववा के पीज़े भांगने लगे अरे भई पहले अपना कान को देख लीजिए कि कववा काट गया के ने काट गया पहले ये तो देख लीजिए कि अनर्च के फ़र कुछ हुआ भी है क्या जूट चलाई जा रहा है मेरी सरकान आने के बाद 2014 से आज तक मैं 130 करोर देखवासों को कहना चाहता हूँ कहीं पर भी एनर्ची शब्दे पर कोई चर्चा नहीं हुई है कोई बात नहीं हुई है सिरफ सुप्रिम कोटने जब कहा तो हो सिरफ आसाम के लिए करना पड़ा क्या बाते कर रहे हूँ जूट ठालाए जा रहा है कॉंग्रेस और उसके साथ ही शेहरों में रहने वाले कुछ पढ़े लिखे नक्षली अर्बन नक्षल ये अपवा प्रहला रहे है कि सारे मुसल्मानों को डिटेंशन शेंटर में बेच दिया जाएगा मैं हरान हूँ कि इस अपवाने अच्छे अच्छे पड़े लिख भी ये भी पूछ रहे हैं ये डिटेंशन शेंटर क्या होता है कैसा जूट कैसा और एक तरफी मैं एक मीडिया डिपोर्ट रिख रहा था जिसमें मीडिया के लोग लोगों से पूछ रहे थे कि ये जरा बताईए वही डिटेंशन शेंटर कहां बढ़ा है आपको पता है क्या तो सामने वाले उनको पूछ रहे थे पिर हमने तो सुना है इसलिए कह रहे है सुना है तो किसलिए है कोई जवाब नहीं चूट चलाए जा रहा है अरे भाई कुछ तो अपनी सिच्छा की गद्र करिए एक बार पढ़तो लिजिए कि सम्विदान समसोदान और हेनार्थी ये सब है क्या आप तो पढ़े नी के लोगो मैं देश के नाउजवानों को आगर करता हूँ जड़ा पढ़िये इसको अब भी जो ब्रह्म्य है मैं उन्हें कहूंगा कि कॉंग्रेट और अर्बन नक्षलियों द्वारा उड़ाई गई डिटेंजेंटर के अपए सरासर जूट है बढ़ इरादे वाली है देश को तबा करने के नापाक इरादों से बरी पड़ी है ये जूट है जूट है जूट है जूट हिंदुस्तान की मिट्टी के मुसल्मान है जूट हिंदुस्तान की मिट्टी के मुसल्मान है जिनके पुर्खे माभारती के संतान है भाईयों बैनों उन पर नागरिक्ता कानोर और एनार्थी दोनों का कोई लेना देला रही है कोई देश के मुसल्मानों को न डिटेंशन सेंटर में बेजा जा रहा है न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है भाईयों बैनों ये सपेज जूट है ये बदिराजे वाला खेल है ये नापाग खेल है और भाईयों बैनों मैं तो हरान हूँ कि ये लोग जूड बोलने के लिए किस हद तक जा सकते हैं कुछ लोग सिटिजन सिप्रेमेटमेंट एक को गरीबों के ही खिलाप बताते हैं क्योशित कर रहे हैं कि कि जो लोग आएंगे वो यहां के गरीबों का हग छिलने लेंगे अरे जूट पहलने ते पहले इन कम से कम गरीबों पर तो दया करो भाई एक ही पार्लामेंट के सत्रम में मोदी गरीबों को घर देने का कानून लाता है और अधिकृत कौन ही को अधिकृत बनाने करा काम करता है क्या उसी सत्र में गरीबों को छिनने की बास करेगा क्या जुठ लाकर रखा है भावयों बैनों ये जो एक लाया गया है ये उन लोगों पर लागू होगा जो बर्शों से बारत में ही रह रहे हैं किसी नए शरणार्थी को इस कानून का फाइदा नहीं मिलेगा जो लोग इस तरह का जूठ बोल रहे हैं उन्हें पाकिस्तान अफगानिस्तान और बंगला देश से धार्मीक प्रताक्रा गया है धार्मीक रुकारों से परिशानी जो हुई प्रतार्णा जो हुई उन्हीं लोगों को सुरक्षा देने के लिए ये कानून है भाई और मैंनों ये वो लोग है और ये कौन लोग है महरानों कुछ दलित नेता भी बिना समझे इसमें गुज गए है जब मेरी बात सुनेंगे तो समझेंगे उनको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान से जो अधिकतर जो हमारे शरार्पी आये हैं वो मेरे दलित भाई बेहन है दलित परिवार के हैं भाई ये वो दलित परिवार है जिनको पाकिस्तान में बंदुवा मजदूर बना कर रखा गया था आज भी पाकिस्तान में उनके साथ सिती ये है कि अगर दलित परिवार का कोई व्यक्ति चाह पीता है तो उसको चाहे के साथ साथ उस चाहे के बर्तन का पैसा भी देना पड़ता है और बर्तन सास ले जाना होता है आज भी पाकिस्तान में ये हाल है वहाँ पर बेटियों के साथ जो अस्याचार होता है किस दरज जबरन साधी करके उन्हें दर्म परिवर्तन पर मजबूर किया जाता है ये भी दुनिया भर के अख़़ारों में छप चुका है लगातार मिडिया में आता है ये सिर्फ इतलिये होता है क्योंकि उनकी सज्जा अलग है आस्था अलग है पुझा पटती अलग है पाकिस्तान बंगलादेश अफगानिस्तान मैं वह ऐसे ही सोसन के कारण वह भारत आए अब बर्षों से हमारे बीच देश के अलग-अलग हिस्सों में रह रहे हैं भाईयों बेनों एक ऐसी चर्चा है पार्लामेंट में चर्चा हुई अगर हिंदुस्तान के राजनीती नेताओं को अपनी स्वार्चनी जी राजनीती से दूर का दिखता ये ऐसा मोका था हम दुनिया में पाकिस्तान कैसे मानव अधिकार विरोधी है पाकिस्तान कैसे माइनौरिटी पर जुन्म करता है पाकिस्तान में माइनौरिटी की क्या दुर्दथा है ये चित्रपुरी दुनिया में ले जाने का उत्त्म अफ़र था लेकिन इन्हों ने ल्टा कर दिया क्योंकि उनको देश नहीं उनको उनका दल दिखता है इसके कारण बेश की भनाई के लिए और दुनिया में पाकिस्तान के कर्टूतों को खुला करने का मोका भी इन लोगों ने गबा दिया और मैंने पहले कहा उस्तरगार से मैं दलीत राज रिज़ी करने वालों का दावा जो करते हैं उन से पूछना चाहता कि आप इतने वर्सों चूप क्यों थे आपको इन दलीतों की तकलीब कभी को नहीं दिखाई दी आज जब इन दलीतों के जीवन की सबसे बड़ी चिंता दूर करने का काम अगर मोधी सरकार कर रही हैं तो फिर आपके पेट में चुहे क्यों दोड रहे हैं साथियों यहां दिल्ली में ही यहां दिल्ली में ही मजनू का टीला में दो हफ्ते पहले ही ऐसे ही एक सरणार्थी के कैम्प में एक बिटिया का जन्म हुआ और उसके माबाप ने उस बेटिया का नाम नागरिक्ता रख लिया मैं जरा यह हुर्दन मचाले वालों से और उनके पीछे रिमोट कंट्रोल से राजनित्मी करने वालों से कहना चाहता हूँ अगर इस नागरिक्ता नाम की बेटी का जिवन आसान होता है अगर उसके माबाप की जिन्दगी आसान होती है अगर भारत के किसी भी नागरिकी समस्यों का समाधान होता है तो आपको तकलीप क्यों होती है देश में बसकों से रह रहे लाखों गरीबों सताय हुए शोशीत दलित परिवार जो उत्पड़ना के कारण उनको भारत आने के लिए मजबूर होना पड़ा है मुशिबत के मारे आये हैं अपना धर्म अपना समाध अपनी बेचियों की इज्ड़त वचाने के लिए आये हैं मैं जरा इन लोगों से पूछना चाता हूँ आपको उनसे दुश्मनी क्या है साथियों जब दार्मिक अच्याचार की वज़े से कोई भारत की शरण में आता है तो यहां आकर अपनी आपविति सुनाता है अपनी परेशानी बताता है यह जरा बुद्वी जिवियों मेरी इस बात को जरा गौर से सुनिये आपको बेच समझा जाएगा कोई भी शर्रार थी मुसीबत के मारे सीमा पार करके किसी भी तरह अगर हिंदुस्तान में पहुँच जाता है तो सबसे पहले वो किसी न किसी सरकारी दप्तर में पहुँचने की कोशिश करता है चोटा सा भी सरकारी मुलाजिम मिल जाए तो उसके पास जाता है नद्विक में पुली स्थाना है तो वहां जाता है और हाथ जोड़ करके खुद कहता है कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ मुझे आना पड़ा है मेरी जिन्दगी बचाने के लिए आया हूँ आप मेरी मदद कीजिए वो जुपाता नहीं है आज भी ये लोग खुले आम इंतर्यू दे रहे हैं कि हम पाकिस्तान से मंगलादेश से अफगानिस्तान से आये हैं आना पड़ा है लेकिन जो गुस्पेजिया है न वो इंतर्यू देता है न प्रेज से बात खरता है न पुलिस को बताता है कि मेरी मदद करो वो आकर के छिप जाता है और कहीं न कहीं अपना जीवन सिर करने के लिए जुगाड लगा देता है और जो एजन्ड होते हैं उनको मद्दूरी का कुछ हिस्सा देता रहता है भाईयो बेनो बड़ा सीधा जादा परक है गुजबेजिया कभी अपने आपको अपनी पहचान होने नहीं देता और शर्रार भी कभी अपनी पहचान छुपाता नहीं है भाईयो बेनो ऐसे बहुत से गुजबेजियों ने आज बाहर निकल कर किस प्रकारगी बाते कर रहे है सच कौनी बताते है भाईयो बेनो उन्हें डर लग रहा है कि उनकी सच्चाई अब सामने आ जाएगी साथियो रिफीजी का जीवन क्या होता है बीना किसी कसूर के अपने घरों से निकाल देने का दर्ब क्या होता है ये दिल्ली से बहतर कौन समझ सकता है यहां का कोई कौन ऐसा नहीं है जहां बटवारे के बाद किसी रिफीजी का बटवारे से अल्प्रसंख्यत बने भारतिये का आंसू न गिरा हो सड़क पर हो रहा ये का बवाल उनके आंसूह का पान है या नहीं है उनके दर्द पे तेजाब छिड़कने वाला पाप है कि नहीं है साथियों मैं फिर से स्पस्ट करना चाहता हूँ सिटिजन सीप्ट एमेंडमेंट एक संपिदान संसोजान कानोड किसी की भी नागरिक्ताद छिनने के लिए नहीं ये नागरिक्ताद देने के लिए है हमारे तीन पडोसी देसों के वो अलपसंख्यक दौच्चाचार की वज़े से वहां से भाग कर बारत आने के लिए मजबूर हुए है उन्हें इस एक्स में कुछ मदद की गई है रायायत दी गई है कुछ दिल दी गई है और ये रियायत भी मोदी की सोच है सा मानने की जरूत नहीं है ये रातो रात मोदी को विचार आ गया इसलिए मोदी ने कर दी ऐसा नहीं है ये रियायत मात्मा गांधी की भावना के ही अनुरूप है मात्मा गांधी ने कहा था कम से कम ये लोग जो मात्मा गांधी को ले करके देश पर बाते करते रहें और आज भी गांधी सरनेम का फाइदा उठाने की बाते करते हैं जड़ा वो कान खोल करके सुन लो गांधी जी ने कहा गांधी जी ने कहा था मोधी को मानो या ना मानो अरे गांधी को तो मानो मात्मा गांधी ने कहा था मात्मा गांधी जी ने कहा था कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू और सीख साथ्यों को जब लगे कि उन्हें भारत आना चाहिए तो उनका स्वागत है ये मैं नहीं कह रहा हूँ पुझ्य मातमा गांधी कह रहे है भायों बहनो ये छूटे रियायत सबकी भारत की सरकार के वादे के मताबिक है जो बटवारे के कारण उस समय अल्पसंख्यक बने करोडों भारतियों के साथ आज से सक्तर साल पहले जो वादा किया गया था उस वादे को हमने भार है भावियों बहनो आज जब भारतिय जनता पार्टी के नेतरुत्व में एंडिये सरकार इसी दस्व को पुराने भाविये को पूरा कर रही है तो फिर उसका विरोध क्यों किया जा रहा है यह बादे तो आपने किये थे आपको बादा करने में आपकी राजलिती आड़े आने लगी आप लोग नहीं कर पाए हमने बादा निभाया है अब यह कह रहे हैं कि पाकिस्तान के सभी नागरिक को रियायत दो यह राजलितिक दल अब अवेज गुस्पैट करने वालो और अपनी आस्तागी वज़े से सता हुए सवनार्थियों में कोई बेदी नहीं करते हैं मैंने काम बड़ा बेद साब है एक खुल करके कहता है कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ और दूसरा छुप करके बताता है नहीं मैं तो बाहर का नहीं मैं तो यहीं का हूँ ऐसे दुनिया के किसी देश में होता है क्या साथियों आज रंग बदलने वाले इन दलों को मैं इनके ही नेताओं और फैसलों की बात भी याद दिलाना चाहता हूँ जो लोग ब्रमीत है उनको अगर मेरी बात नहीं मानने है तो मत मानो लेकिन अब मैं जीन के नाम बता रहा हूँ कम से कम उनको तो भरोसा करो भाई और बैनों हमारे देश के पूर्व प्रदान मंत्री डॉक्टर मन महुन्थिंग जी दस साल इस देश पर उन्होंने प्रदान मंत्री पत के रुप में राज किया उन्होंने संसद मैं कहा था खड़े होकर कहा था उसकी वीडियो क्लिपिंग अवेलेबल है उन्होंने कहा था कि हमें बंगला देश से आए उन लोगों को नागरिकता देनी चाहिए जिनका अपनी आस्ता की वज़े से वहां पर उस्पिडल हो रहा हो जो वहां से बात करके भारत आ रहे है बताईए भाई यह मनमोन सिंग्जी ने कहा अगर वो मोदी करता है तो मोदी गुनेगार बन जाता है क्या मोदी किसी का दुश्वन बन जाता है क्या मोदी किसी का बुरा करने लिए सोच रहा है क्या इतना ही नहीं एक दौर था जब हसम के पूर्व मुख्यमंत्री कॉंग्रेस के दिग्ज नेता सरुन गोगाई 15 साल मुख्यमंत्री रहे उन्होंने भी चिछियां लिखा करते थे असम कॉंग्रेस प्रस्ताओं पास करते थे कि जिल लोगों पर बंगला देश में चैचार हो रहा है जो वहां से यहां आ रहे हैं उनकी मदद की जाए यह कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री की बाते हैं यह कॉंग्रेस पांटी के प्रस्ताओं की बाते हैं एक समय था जब राजस्तान के मुख्यमंत्री हुआ करते थे अशो गैलोस अभी फिर से भी वह मुख्यमंत्री है वो पहले जब मुख्यमंत्री थे तब उन्हों ने भी सरणार्थियों के प्रती हमदर्दी के लिए बाते कही थी वो तो सरकार से मांग करते थे ये मैं गहलो जो कॉंग्रेस के यहाँ पर बड़े प्रियन एता है यहाँ एक परिवार के और पहले भी मुख्यमंत्री रहे और पहले जब मुख्यमंत्री थे तब वो मांग करते थे कि जो हिंदू या सीख पाकिस्तान से भाग कर यहाँ आए हैं उनकी सीची सुधारे जाए लेकिन यह रातो रात बदल गए वोट मेंग का खत्रा लगने लगा वो सारी हमदर्दी महरानों आज उनके पेट का दर्द बन गई है जो कल तक हमदर्दी थी वो खुद के लिए दर्द को बन गई साधियो आज दीदी ममता दीदी अब देखा भाई खेल ममता दीदी सीधी सीधी दीदी सीधी कोलकाता से ये नो पहुँच गई सयुक्तरार्टसंग पहुँच गई लेकिन कुछ साल पहले तक यही ममता दीदी संसत में खड़े होकर गुहार लगा रही थी कि बंगला देश से आने वाले गुश्पोईधियों को रोका जाए वहां से आए पीडि सर्यार्टियों की मदद की जाए संसत के अंदर स्पीकर के सामने काग़ भैक्ती थी बंगला देशियों के खिलाफ दीदी मम्ता दीदी दीदी अब आपको क्या हो गया आप क्यों बदल गई आप क्यों अफ़ा भला रही हो अरे चुनावाते हैं जाते हैं सत्ता मिलती हैं चली जाती हैं इतनी दरी क्यों हो रहे बंगाल की जंता पे वरोता करो बंगाल की जंता जे आपका विश्वास क्यों उठ गया है बंगाल के नागरिकों को आपने दुश्मन क्यों मान लिया है आपको याद होगा कुछ साल पहले कॉलकत्ता के बहार रेगुलर आर्मी का काम होता है देश के अलग अलग भागों में उनके एक ड्रील होती है वो ट्राफिक की क्या सिती है कभी परिसिती पैदा हुई और आर्मी को मुग करना पड़े तो रोड ट्राफिक के साला वो रेगुलर उनका ड्रील होता है वो एक बार मंगाल में कर रहे थे दीजी ने तुफान ख़ड़ा कर दिया कि मोदी की सेना बग्याल पे आ गई है क्या हो गया है रे भाजयों मैंनो आज वो नागरी का कानूंट में सवार उटा रही है खर आपकी दिक्कट समझ में आती है यहां बैटे हुए लोग भी समझते है आप किसका विरोग और किसका समर्थन कर रही हो यह पूरा हिंदुस्तान बली बांती देख रहा है साथियों आज जिस वामपंद को बारत की जनता नकार चुकी है जो अब दुनिया मैं से सिकुर्टे सिकुर्टे कुछ कौने में रह गए है जो अब समाप्ती पर है उसी के दिगज यह भी जड़ा देख लिए यह कॉमिनिस्ट पार्टी के दिगज उनके नेता प्रकास कारंची ने कहा था कि दार्मीक उत्पड़न की वज़े से बंगला देश से आने वालों को मदद की बात उन्होंने भी की थी आज जब इनी लोगों के राजनितिक दल दार्मीक उत्पड़न की वज़े से भारताय सरार्फ्यों को नागरिक्ता देने से मना कर रहे हैं तो इनका आसली चहरा भी देश के लोगों के सामने आ रहा है उस समय की हमदर्दी सिर्फ और सरपहाना था बोट बेंग की राजनिती थी देश की जंता के साथ बोला गया सफेज जूट था पक्का जूट था सच्चा यही है कि लोग सिर्फ और सिर्फ बोट बेंग की राजनिती कर सकते अपने इसी बोट बेंग के लिए ये राजनिती दल लगातार लोगों को बढ़का रहे अफ़ाय भला रहे नहीं नहीं अफ़ाय गड़ रहे हैं एक टीवी वाले को तो उतके एक महास्वाई ने हिसाम लगा दिया कि एनार्सी में कितना खर्चा होगा कितना खर्चा कहां जाएगा देश के कितने स्कूल अरे जो है ही नहीं दिमाग खाय खपा रहे हो रहे क्यों लोगों को अफ़ा खला के मुरग बना रहे हो यहां दिल्ली के लोग को देख चुके हैं कि कैसे बस जलाने के मामले में एक नाता अफ़ाज वाला ने का काम किया दिल्ली पुलिस तक को कड़गेरे में खड़ा कर दिया बाई और बेनों यह ऐसे लोग है जिनको यह भी ज़रा समझ लो देश का पड़ा लिखान नवजवान मेरी इन बातों को जब सुनेगा और जो मैं बाते कर रहा हूं उनकी जान परतान करेगा तो आज जो फ़ाएं फ़लाई है जो प्रम फ़लाए गया है उसके खिलाब देश का नवजवान भी खड़ा हो जाएगा भाई यो बेनो ये लोग मैं जराओं को पूछना चाहता ये ऐसे लोग हैं जिनको जम्मू कश्मीर की विदान सबा में महिला और पुरूष के आधार पर बने स्थाही निवासी कानून से कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन यहाँ धारमिक अल्फो सक्केकों को नागरिक्ता का रास्ता आसान हो इससे इनके पेट में दर्द हो रहा है आज जो पार्टियां यहां सोर मचा रही है वो हजार दोजार चार में कहा थी जब वहां की सरकार ने कहा कि राज्य से बहार के निवासी से शादी करने पर जम्मु कश्बीर की बेटियों की वहां की नागरिक्ता खत्प हो जाएगी तब तुम कहा थे क्या वो बेदबाव भारत के सम्विधान की स्पिरिट के अनुसुर्था साथ्यों ये लोग आज किस सिटी में है किस तरह बौखलाए हुए है जब उनके बयान देखता हूँ तो और समझ में आ जाता है कि कितनी राजनीती गंदी करके रखी है कुछ लोग कह रहे हैं कि हम अपने राज्य में सिटीजन सीम एमेंड में लागू नहीं करेंगे अरे आप मुख्यबंतरी हो आप चुने हुए लोग हो बारत के समिधान को सामने रख करके शपट लिया है अरे तिनरंगे जंडे के नीचे खड़े रहते हो पंजाब सिंद गुजरात अमराथा राष्टगान करते हो अरे ऐसे बयान देते हो अरे पहले कम से कम अपने राज्य के कानून के जो जानकार है उन्से जरा बात तो कर लो बंद कमरे में कर लो ताकि एसी बीच में जेती नहों आपकी जरा अपने एड़ोकेट जंडरल से पूछो कि क्या ऐसा किया जा सकता है क्या क्यों ऐसा करते हो भई ताथियों नागरिक्ता सौंसोधन कानून का विरोध करने वालों के हाथ में लोग था ही देश में अइंशा के पुजारी महत्मा गांदी के देश में विरोध के नाम पर जब ऐसे लोगों के हाथ मैं इड़ पच्छर और लाठियां देखता हूँ तो मुझे भी और एक सो तीस करोर देश वास्यों को भी तकलीफ होती है होती है गे नहीं होती है कोई हिंसा से सहमत है क्या आज़ जनी से सहमत है क्या निर्दो सोजी पिटाई से सहमत है क्या लेकिन भाईयो बैनो मेरी सोच अलग है उनके हाथ मैं जब हिंसा के सादन देखता हूँ हिंसा का वहवार देखता हूँ तो तकलीफ होती है लेकिन जब उनी मैंसे कुछ लोगों के हाथ मैं तिरंगा देखता हूँ तो कुछ सुकुन भी होता है मुझे पुरा विश्वास है कि एक बार जब हाथ में तिरंगा आजाता है तो वो फिर कभी हिंसा का आवाज उठाने के लिए प्रेरिस करेगा मुझे पुरा विश्वास है कि हाथ में तिरंगा इन लोगों को और ये मेरी बात उन तक पहुंचनी चाहिए हाथ में तिरंगा लेकर के जो खड़े हैं वो अब पाकिस्टान वारा प्रवजी आतंगबाद के खिलाब भी आवाज उठाने की पहल करेंगे प्रेरिस करेंगे करना चाहिए कि ने करना चाहिए आतंगबाद के खिलाब उन्होंने बोलना चाहिए कि ने बोलना चाहिए पाकिस्तान के कर्तुतों के खिलब बोलना चाहेगे नहीं है यही है कसोटी तिरंगा उठाना हमारा अधिकार है लेकिन हाथों में आया तिरंगा जिम्मेदारिया भी ले करके आता है साथियों, कॉंग्रेश और उसके सईयोगी आज इस बात से भी तिल मिलाए हुए है कि आखिर क्यों मोदी को आंतर राश्टी स्तर पर और खास कर मुस्लीम बहल देशों में इतना समर्थन मिलता है क्यों वो देश मोदी को इतना पसंद करते है साथियों 2014 में सरकार बनने के बाद मैंने खुद पाकिस्तान के प्रदान मंत्री को सपट समारों में नौता दिया था हमने नए रिष्टे से दोस्ती का हाथ बढ़ाया था मैं खुद लाहोर चला गया था लेकिन बदले में हमें दोखा मिला लेकिन आज जो इस्लामिक बॉल है हमारे जो गल्प के देश है उनके साथ बारत के सम्मान मौजूदा दोर में बारत के इतिहास में सबसे बहत्री आज हमारे समंद है और उसके कई वज़े हैं इसके उदहरन आज कई छेत्रों में देखने को मिल रहे हैं पहला ये कि आज भारत तमाम देशों के साथ अपने समंद मजबूत करने के लिए निरंतर काम कर रहा है फिलिस्तिन हो इरान हो साउदी अरब हो यूई एई हो या फिर जॉर्डन तमाम देशों के साथ भारत के रिष्ते आज एक नई उचाई को चू रहे हैं दूसरा अज़्गानिस्तान हो या फिलिस्तान सुदी अरब हो या यूएई माल्दीव हो या बहरीन इन सब देशों ने भारत को अपना सर्वोच्चनागरी ठम्मान दिया है भारत की संस्कृति के साथ अपने रिस्ते को और प्रगाज करने की कोशिस की है इसी का परणाम है कि साथी अरब ने भारत से जाने वाले हज आत्रियों को कोटा में अप्रत्याति रुप से बढ़ बढ़ावा किया मैंने मान की थी कि भारत में मुसल्मान समाज में मध्यमवर्ग बढ़ रहा है वे हज यात्रा करना चाहते हैं और मैंने कहा मुझे दो लाग का कोटा कर दीजिए उन्होंने कर दिया भाई जो है पिछले पांच वरसों में मुसलिम देशों ने जिस प्रकार और जितनी संक्या में बारतियक कैदियों को छोड़ा है वो अबुद्पुर्व है साउदी अरब हो कुवेत हो कतर हो या बहरील इन सब देशोंने बारत के जितने कैदियों को छोड़ा है उतने पहले कभी नहीं छोड़े गए आखिर ऐसा क्यों हो रहा है इसकी वज़े है भारतिय संक्रजी सब्वेता के प्रति उनका सम्मान आपने देखा होगा कि मैं खुद जम इन देशों में जाता हूँ तो उनके राजप्रमुकों के सामती के साथ वहां बसे भारतियों के पास भी जाता है वो भी बताते हैं कि इन वर्षों में उनके देशों में भारत का मान कितना ज्यादा बड़ा है था जो बंगलादेश के साथ हमारे समंदों में जितनी प्रगाटता आज आई है वो वर्षों बाद हुई है बंगलादेश के साथ मिलकर भारत बटवारे के समय से चली आ रही समस्याओं को सुल जा रहा है जमीन को लेकर विवाद हो, कनेक्टिविटी हो, रेलिवे का काम हो, नए जलमार्ग हो, ब्रॉडबेंड का विस्तार हो बंगलादेश के साथ हम कंदे से कंदा बिलाकर आज चल रहे हैं ये सारी बाते कॉंग्रेश और उसके साथियों को पच्च नहीं रही है वो यही सोचते हैं कि मोदी को मुस्लिम देशों का समर्थन मिलेगा और जो मिल रहा है अगर यही चलता रहा तो भारत में उनके जो कारणामे हैं उनकी जो बाते हैं, उनकी अफ़ाएं हैं, उनके जो जूट है, मुस्लिमों को डराने के उनके जो कारणामे हैं उनको लग रहा है कि दुनिया का मुसल्मान अगर मोदी को इतना प्यार करेगा तो भारत के मुसल्मानों को डराने का काम कैसे करेंगे, यही इनकी चिंता है और इसलिए समय समय पर यह दल नहीं नहीं साजी से लेकर के आते हैं इस समय भी इनकी साजी सो का नया दोर शुरूआ है उपर से लोग सभा चुनाओ के नतीजों ने तीन सलाकवन मुसलिम बहुन बेटियों और उनके पिता भाईयों के समर्थन ने इनकी टेंशन और पढ़ा दी और इसलिए मैं कहूंगा टैप रिकॉर्ड की मत सुने ओ उनके टैप रिकॉर्ड की मत सुनो हमारे ट्रैग रिकॉर्ड को देखो साथियों आप आस्वस्त रहिए मैं सभी देश्वाश्यों को कहना चाहता हूँ आप आस्वस्त रहिए इन लोगों की साजिसों के बावजोद आपका ये सेवत देश के लिए देश की एक्ता के लिए शांती और सद्भावना के लिए मुझसे जो भी बन सकेगा मैं कभी पीछे नहीं हटूँगा कोई देश्वासी ना देश को जुकने देना चाहता है ना देश को बटने देना चाहता है भाई यो बैनो ये लोग तो मेरे साथ आख से नहीं 20 साल से दो दसकों से इसी तरह मेरे पीछे पड़े हुए हैं उनकी यही पैटनर है मौत का सोधागर से लेकर अब तक देख लीजिए उन्होंने यही खेल खेले हैं इनकी रग रग से मैं बाप की भूँ और तभी तो आप लोगोंने मुझे इतना प्यार दिया है और यहां पर मुझे बिठाया है भाई यो बैनो मुझे रास्ते से हटा देने के लिए हर तरह की कोशिट चल रही है यह मेरा सोभाग्य है कि जितनी नफराद यह लोग मुझे करते हैं देश की जनता का प्यार देश की जनता का स्ने उससे भी जादा बढ़ करके मुझे पर बरस्ता है जो लोग गिज की तरह भी नौचेंगे तो गिज की तरह भी नौचेंगे तो भी यह मोदी देश के लिए जिएगा देश के लिए जूचता रहेगा मैं देश के लिए काम करता रहूँगा देश की फुरक्षा के लिए जो भी जरूरी होगा देश के लोगों के हिट के लिए जो भी जरूरी होगा वो करना ये हम सब का दाइत्वा है वो आपका विदाइत्वा है वो मोदी का विदाइत्वा है भाईयो बैनों आपका ये आशिरवात इनकी हर साजिस को बेनकाब करेगा इनकी हर साजिस को नाकाम करेगा और दिल्ली के मेरे साथियो मुझ पर आपके इसी स्ने को देखते हुए मैं आज खास करके अनुथराइज कॉलोनी के लोगों से कुछ मांगना चाहता हूँ मांगो क्या मांगो कुछ मांगो गगा तो बुरा नहीं मानोगे ना लेकिन मांगो गगा फिर कुछ दोगे नहीं तो क्या होगा मांगो आप देंगे क्या बरोसा करता हूँ आप पर साजियों मेरा आपसे आगर है कि आप दिल्ली के जिस भी इलाके में रहते हैं वहाँ पर अगले एक हप्ते तक जबर्ज़त सफाई का अभियान शुरू किया जाए और एक जनवरी नए साल का स्वागत और ज्यादा साथ सुत्री दिल्ली के साथ किया जाए करोगे सामोही ग्रुप से करना होगा कॉलोनी के सब लोगोंने मिल करके करना होगा करोगे दूसरा काम उसी तरह सिंगल यूज प्लास्टिक से भी मुक्ति दिलाने के लिए आप अपने खेतर में काम करेंगे करेंगे पक्ता करेंगे अपनी कॉलोनियों को आपको स्वच्च बनाना है बूरी आदते हो नसिले प्रदार्थ हो उसको भी अपनी कॉलोनियों से पूरी तरह मुक्त करना है हमारे बच्चों के उजवल भविश के लिए आप सभी लोगों के सयोग से दिल्ली और भी निखरे दिल्ली और भी सुन्दर बने यही मेरी कामना है मैं एक बार फिर दिल्ली के लाखो साथियों को अपने घर अपनी जमीन के अधिकार के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और मैं दिल्ली में भी और देश में भी सभी अंदोलन कारियों से अहिन्सा का रास्ता अपनाने के लिए आगर करता हूँ हिन्सा से किसी का भला नहीं होगा हमें हिन्सा से दूर रहना ही होगा यह देश हमारा है यहां के लोग हमारे हैं उनका उजवल भविश ये के साथ हम सब का भविश से भी जुड़ा हुआ है भाईयों बैनो इसी भावना के साथ फिर एक बार आप सब को बढ़ाई देते हुए मैं मेरी बात को सभात करता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों